अब ही जब मैं अंदर गया अब ही जब मैं अंदर गया विपक्ष के मेंबर्स ओफ पार्लिमंट ने मुझे बदाई दी कहा बहुत अच्छा बोले मगर हैरान हुआ कि जब मैं वहाँ गया आपके ही मेंबर्स ने मेरा हाथ मिलाकर कहा कि बहुत अच्छा बोले आपके मेंबर, इन्होंने नहीं, आपने, क्योंकि ये अवाज आपके अंडर भी है, ये अवाज चरफ इजर नहीं है, ये अवाज आपके अंडर है, पूजेपी में है, ये अकाली दल की नेता, मुस्कुरा के मुझे देख रही थी, आपने देखा, मुस्कुराया, नहीं, तो यह जो फीलिंग है पूरे थेश में है और हमारा काम इस फीलिंग को जोड़ने का है अब मैं आपको यहां बता देता हूँ पूरा का पूरा विपक्ष और आपके बहुत सारे लोग मिलकर प्रादान मंत्री जी को जुनाव में हराने जा रहे हैं अब मैं आपको बताना चाहता हूँ आप सोचोगे आप सोचोगे कि मेरे दिल में प्रादान मंत्री के खिलाफ आप सोचोगे कि मेरे दिल में प्रादान मंत्री के खिलाफ गुस्सा है थ्रोध है नप्रत है मगर मैं आपको दिल से कहता हूँ मैं प्रधानमंती, बीजेपी और आरेसेस का बहुत अभारी हूँ कि उन्होंने मुझे कॉंग्रेस का मतलब समझाया कि उन्होंने मुझे हिंदुस्तानी होने का मतलब सिखाया हिंदुस्तानी का मतलब, चाहिए तुम्हें कोई भी कुछ कह दे तुम्हारे खिलाब कोई भी कर दे, जूटी बात बोले, डाली दे, लाटी मारे तुम्हारे दिल में उसके लिए प्यार होना चाहिए ये आपने नरेंद्र मोदी जी और बीजे पी आरे सेस ये आपने मुझे सिखाया और इसके लिए मैं आपको दिल से अंदर से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे मेरा धर्म सिखाया, आपने मुझे शिव जी का मतलब समझाया और आपने मुझे हिंदू होने का मतलब समझाएं इससे बड़ी बार होई ही नहीं सकती है और इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ ये ये हमारे देश का इतियास है ये प्लीज ये हमारे देश का इतियास है और मेरे अंदर आपके अंदर मेरे नफरत है आपके अंदर मेरे लिए गुस्सा है आपके लिए मैं पपू हूँ आपके लिए मैं अलग-अलग गाली दे सकते हो मगर मेरे अंदर आपके खिलाब इतना सभी गुस्सा इतना सा भी क्रोथ, इतनी सी भी नफ्राद नहीं है मैं कॉंग्रेस हूँ और ये सब कॉंग्रेस है और कॉंग्रेस ने और इस भावना ने इस देश को बनाया है इस बात को आप कभी मत भूलिए और ये भावना आप सब के अंदर है और इस वावना को मैं आप सब के अंदर से निकालूँगा एक एक करके मैं आपके अंदर से आपके अंदर जो प्यार है उसको निकालूँगा और आप सब को कॉंग्रेस में बदलूँगा धन्यवाद, नमस्कार येस निरमला जी हाँ नो देहत आप दो देहत ध़्यस्व 舒िवैँ़, नमस्कливा तरुपा प्योदू ज सर्थेएं पिल्सैफिटल चुछी प्लीज प्लीज बेटिए रदान मंत्री जी ये हाउस को ऐसे नाटक्मत पनाऊची हिंदू होने का ये मतलब होता है कि चाहिए आप मेरे उपर जो भी फेको जितना भी फेको राहुल जी ऐसा नहीं है हाउस है हाउस के अपने कुछ नियम है प्लीज आपका बाचा है को अप पैठी निर्माला जी निर्माला जी बोल रहे है यह जंडिए आप वैटावी जर्टेश vorbei